दोस्तों, संपत्ति से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं, लेकिन उसमें से एक सबसे बड़ी जो समस्या है वो है संपत्ति को हड़प लेने की समस्या। आज की दुनिया में बहुत सारे ऐसे एंटी सोशल एलिमेंट्स पैदा हो चुके हैं जो किसी न किसी की संपत्ति को हड़प कर बैठे हुए हैं दोस्तों, या फिर बहुत सारे ऐसे व्यक्ति जो अपनों को धोखा देने में बिल्कुल भी चूक नहीं करते। दोस्तों, आपको ये पता है कि ये जो संपत्ति है आपके, बावजूद इसके आप कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो संपत्ति किसी और के नाम के रजिस्टर्ड हो चुका है और साथ ही साथ उन्होंने मोटेशन करा रखा है। तो इस वक्त आप क्या करोगे? दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से यही जानेंगे कि अगर किसी भी प्रकार की संपत्ति आपको ये अच्छी तरह से पता है कि वो संपत्ति आपकी है लेकिन किसी के द्वारा हड़प ली गई है या फिर आपके रिश्तेदारों के द्वारा बेच दी गई है, तो उस वक्त आप उस संपत्ति को दोबारा वापस कैसे लेके आओगे, ये वीडियो बस इसी बात की जानकारी देगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए ना तो कम से कम अपने दोस्तों से या रिश्तेदारों से शेयर जरूर करना और साथ ही साथ मेरे वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि भविष्य में आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और रोचक तथ्यों के साथ साथ कानूनी जानकारियां भी आपको मिलते रहे। दोस्तों, अब शुरू करते हैं कि अगर किसी भी प्रकार की संपत्ति जो आपको आपके पुरखों के द्वारा अर्जित की गई हो या आपकी पैतृक संपत्ति हो या आपके पिता के द्वारा अर्जित कर ली गई हो, लेकिन वहां वो संपत्ति किसी के द्वारा हड़प कर ली जा गई है या फिर उसे बेच दिया गया है। दोस्तों, यहाँ कुछ एग्जाम्पल के तौर पर हम कुछ बातों को शेयर करना चाहेंगे। दोस्तों, मान लो आपके दादाजी ने एक प्रॉपर्टी खरीदी हुई है या फिर आपके पिता ने एक प्रॉपर्टी खरीदी हुई या फिर वो प्रॉपर्टी पैटर्नल ही क्यों ना हो, लेकिन अगर आपको इस बात की जानकारी है कि वो प्रॉपर्टी आपकी है, लेकिन मान लो कि आपके दादाजी के दो बेटे हैं और दादाजी के जो एक बेटे जो हैं वो उस प्रॉपर्टी को बेच देते हैं, उसको ये पता है कि संपत्ति इजमाल है, बावजूद वो प्रॉपर्टी किसी और को बेच देते हैं और सामने वाला क्योंकि वो इस बात की जानकारी रखता है कि वो प्रॉपर्टी जो है इनके इनहेरिटेंस में आया है और इनहेरिटेंस होने के कारण वो प्रॉपर्टी वो खरीद लेता और अपने नाम का मोटेशन भी करा लेता है, तो उस एवज में जो प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड हो चुकी है और उसमें उन्होंने मोटेशन करा लिया है, मोटेशन करने का मतलब जो दाखिल खारिज होता है, अगर उन्होंने वो चीज करा रखा है तो क्या वो संपत्ति उसकी हो गई, क्या उस संपत्ति को वापस किया जा सकता है, या फिर कोई ऐसी संपत्ति जो कि हड़प ली गई हो। मान लिया आपके दादाजी के दो बेटे हैं और एक बेटे के द्वारा वो संपत्ति हड़प ली गई हो और वो उस चीज को हड़पने के बाद वो संपत्ति देने का नाम नहीं देते हैं और हड़पने के बाद वो संपत्ति को बेच देते हैं, तो क्या उस संपत्ति को वापस किया जा सकता है? उन्होंने उस संपत्ति का मोटेशन भी करा रखा है, दाखिल खारिज भी करा रखा है, राजस्व का भुगतान भी करते आ रहे हैं और सारी संपत्ति जो कि अपने नाम करा रखी है, तब उस हालत में क्या वो संपत्ति आप वहां पे हासिल कर सकते हो? तो मैं आपको बता दूं, उस संपत्ति को भी हासिल किया जा सकता है। दोस्तों, मैं आपको क्लियर और साफ तौर पे कहता हूं, कोई भी इंसान अगर किसी भी प्रॉपर्टी का मोटेशन करा लेता है तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि प्रॉपर्टी उस इंसान की हो गई है, या फिर कोई भी प्रॉपर्टी जो रजिस्टर्ड होने के बाद कि कोई भी इंसान उसका मोटेशन करा लेता है और आप यहाँ डर, डर, डर रहे हो कि उसने वो प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड करा रखा है और उसका मोटेशन भी करा रखा है, राजस्व का भुगतान भी वही करता है, तो उस संपत्ति को हासिल नहीं किया जा सकता, ऐसी कोई बात नहीं है। मोटेशन एक जरिया है मालगुजारी का, राजस्व का भुगतान करने का एक जरिया है, यानी किसी भी जमीन पर जो टैक्स पे किया जाता है वो बस एकमात्र जरिया है, इससे प्रॉपर्टी का टाइटल डिक्लेयर नहीं होता है। इसके लिए बहुत सारे रूलिंग्स हैं, सुप्रीम कोर्ट के बहुत सारे वर्डिक्ट्स हैं, बहुत सारे रूलिंग्स भी है। आप अगर चाहोगे तो मैं वो रूलिंग्स भी आपको प्रोवाइड कर सकता हूं। मोटेशन जो है टाइटल को डिक्लेयर नहीं करता है। अब रही बात किसी भी संपत्ति को अगर हड़प लिया गया है तो क्या उस संपत्ति को हम वापस ला सकते हैं? बिल्कुल ला सकते हैं। अगर आपके दादाजी ने वो संपत्ति खरीदी या दादाजी की स्व अर्जित संपत्ति और उन्होंने अपने कंसेंट से किसी को ट्रांसफर नहीं किया है, या आपके दादाजी अगर मर गए हैं और दादाजी के मरने के बाद वो प्रॉपर्टी का कभी बंटवारा नहीं हुआ है और बावजूद बंटवारा के आपको ये पता है कि वो प्रॉपर्टी दादाजी की स्वअर्जित संपत्ति थी या दादाजी की या फिर आपकी पैटर्नल प्रॉपर्टी थी और उसको एक इंसान ने अपने नाम करा रखा है या आपके चाचा ने नाम करा रखा है, तो उस वक्त आप कानून का सहारा ले सकते हो और टाइटल पार्टीशन सूट के द्वारा या फिर डिक्लेरेटरी सूट के द्वारा आप उस संपत्ति को हासिल कर सकते हो। लेकिन ये प्रूफ करना आपका काम होगा कि ये जो संपत्ति है आपकी पैटर्नल थी या आपके दादाजी की थी या आपके पिताजी की थी, ये टोटल ऑनर्स आप पे जाता है, क्योंकि बेस्ट एविडेंस देना जो प्लेंटिफ होता है, जो केस करने वाला होता है, उसका ही काम होता है कि आप उस मैटर को कैसे कोर्ट में प्रूव करते हो, कर सकते हो कि संपत्ति जो है हमारी अपनी है और इजमाल प्रॉपर्टी थी और इसका कभी बंटवारा नहीं हुआ। और अगर वो आप प्रूफ करने में सक्षम हो जाते हो तो वो संपत्ति दोबारा आपके पास आ सकती है। दोस्तों, आशा करता हूं आपको ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, इस वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि नित्य प्रतिदिन आपको ऐसे ही रोचक तथ्यों की वीडियोस मिलती रहे। तब तक के लिए दोस्तों, जय भारत, जय हिंद।